रश्मी और अमर लॉकडाउन के चलते डीजिंग एप पर मिलते हैं उसी बीच उनकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी बन जाती है और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं पस लॉकडाउन खत्म होते ही चेटमंगी पच्छा दे उससे पहले घर में बात तो कर लो अरे मा पापा कभी मना नहीं करेंगे अमर के बात सुन रश्मी खुश हो जाती है ऐसी ही दिन बित्ते हैं और देखते ही देखते लॉकडाउन खुल जाता है जिसके अगले ही दिन अमर अपने परिवार के साथ रिष्टा लेकर रश्मी के घर पहुँच जाता है अभी लॉकडाउन खुला ही है और कोरोना तो खतम भी नहीं हुआ इसलिए ज्यादा कुछ ना करके अगले कुछ दिनों में छोटे फंक्शन के साथ शादी कर लेते हैं अमर के पापा की बात पर सब सहमत हो जाते हैं कुछ दिन बाद दोनों की शादी हो जाती है और रश्मी अपने ससुराल पहुँच जाती है बेटा शादी तो तुने अपनी मर्जी से कर ली लेकिन बहु को बोल देना इस घर में हुकम मेरा ही चलेगा इसलिए अपना राज जमाने की कोशिश भी ना करें मा रश्मी को यहां सिर्फ प्यार आशिर्वाद और अपना पन चाहिए पैसा या राज नहीं बेटी की बात पर सास मूँ बनाये वहां से चली जाती है और अब वो हर रोज रश्मी को परिशान करना और ताने देना शुरू कर दीती है देखो यह है आजकल की लड़की इंटरनेट पर लड़कों से बाते करते हुए इन्हें शरम भी नहीं आती और यहां तो देखो कितनी सीदी सुशील बन कर दिखा रही है ममी शादी के रिष्टे वाले इंटरनेट एप से जब किसी को कोई दिकत नहीं है फिर डेटिंग एप के जरिये मिलना किस तरह गलत हो सकता है रश्मी के डेटिंग एप वाली बात सुन उसकी हैरान सास तुरंत तुनक कर पूरे घर को सिर पर उठा लिती है जिसकी आवाज सुन अमर और उसके पापा भी वहां आ जाते है हाए मेरी माता इतना बड़ा जूट डेटिंग एप को इंटरनेट के जरिये मिली है बोलकर इस कलमुही को मेरे सर लाब इठा दिया अरे नास पिटी तुझे जरा भी शरम नहीं आई वहां न जानी कितने लड़कों से गुलु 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 करके तुझे मेरा ही लड़का मिला था फसाने के लिए मा मुझे तु समझ नहीं आ रहा क्या बोले जा रही हो डेटिंग एप इस्तिमाल करना कोई अपराद नहीं है और तुम रश्मी को ऐसा कैसे बोल सकती हो मैं भी तो था उस एप पर पहले उसके लिए मा से जूट बोला और अब लड़ाई कर रहा है सास और अमर की बात सुनकर रश्मी हैरान खड़ी रहती है अमर तुमने घर में जूट क्यों बोला ये सब देख रही हो ना इसी की वज़े से जूट बोला पड़ा एक तरफ अमर और रश्मी की ये बात चल रही होती है वहीं दूसरी तरफ सास का नौन स्टॉप क्लेश सब को परिशान कर देता है सब एक दम चुप जो हुआ सो हुआ अब मुझे कुछ ना सुनाई दे पती की बात सुन सास चुप होकर वहाँ से चली जाती है लेकिन अब वो रश्मी की सिर दुनिया भर के सारे काम डाल कर उसका जीना पहले से भी ज्यादा मुश्कल कर देती है ममी मैं आपका गुसा समझ सकती हूँ आपको जो करना है कर लीजिए मैं कभी कुछ नहीं बोलूँगी उमीद है किसी दिन तो आपका गुसा शान्थ होगा और नफरत प्यार में बदलेगी रश्मी की अच्छाए को उसका नाटक समझ कर सास गुसे के सात्वे आसमान पर चड़ जाती है और उसी शाम रश्मी को नीचा दिखाने के लिए अपनी सहलियों को घर बुला कर उसकी बुराया करने लगती है अरे कुशल या क्या बताओ आज कल के बच्चे ना बहुत एडवांस हो गया है पहले रिष्टे घर परिवार वाले सब देख परक्के कराते थे और अब ये लोग खुद न जाने कहां कहां मिलकर खुद ही सब कुछ पक्का करके हमें बता देते हैं लड़की का कैसा दिन धरम, कैसा इमान, कैसा चरित्र कुछ नहीं पता, बास प्यार किया और घर लाकर बिठा देते हैं अरे ऐसा क्यों बोलती हो आज काल बच्चे अपने आप में बहुत समझदार हो गये हैं और फिर पूरी जिंदगी तो उन दोनों को ही साथ निबानी है अपनी पसंद से शादी कर भी ले तो क्या दिकत तुही देख ले पहले इतना अच्छा बेटा और अब सोने पर सुहागे जैसी सर्वगुण संपन पहू अर पता है अभी कुछ दिन पहले मेरी बेटी ने मुझे डेटिंग एप के बारे में बताया जहां लड़का लड़की अपनी पसंद से अपने आप एक दूसरे को चुन लेते हैं और पिर अगर सब सही रहता है तो बात आगे भी बढ़ जाती है अरे इसमें इतना खुश हो कर क्या बता रही हो ये तो गलत है न जाने कौन क्या है कितना जूट कितना सच है अरे पर सोचो जब तुम किसी के बताय रिष्टे को देखने जाते हो तो क्या एक ही बार देखने से सच जूट का पता लगा सकती हो जरूरी नहीं कि बच्चों का लिया फैसला हमेशा गलत हो अरे बहुत बार हमसे भी तो गलत फैसले होते हैं ना अच्छे बुरे लोग तो हर जगह मिल सकते हैं फिर इसमें सर्फ बच्चे ही गलत कैसे सहलियों की बात सुन सास सोच में पढ़ जाती है और इसी तरह कुछ दिन बीच जाते हैं जिसमें ना तो वो रश्मी को परिशान करती है और ना ही कोई ताना सुनाती है अच्छा लगता है क्या नहीं आपकी शान्ती उससे ज्यादा परिशान कर रही है शान्ती इसलिए है क्योंकि मुझे एहसास हो गया है कि गलत तुम लोग नहीं मेरी सोच है प्यार तो एक संदर एहसास और शादी खुबसूरत साथ है अगर ये साथ सच्चा है तो कहीं पर भी किसी भी तरह जुड़ा हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप कौन है इतनी अच्छी बाते मेरी पत्नी तो नहीं बोल सकती क्या आप भी